आप ये खूबसूरत फूल देख रहे हैं, इसे कचनार या bauhinia कहते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत फूल है। आप इसके कलर देख सकते हैं, ये और भी कई रंगों में आते हैं। आप इसे 10 इंच के गमले में आसानी से लगा सकते हैं और इसे मैं आपको बताऊंगा आप इसे 10 इंच के गमले में कैसे लगा सकते हैं, उसकी देखभाल कैसे कर सकते हैं और इसे आप कहाँ रख सकते हैं। मैं सारी कुछ जानकारी आपको डिटेल से बताऊंगा। आप ये कचनार का फूल देख रहे हैं, इसके आकार जितने बड़े हैं उतने ही सुंदर इसके फूल हैं। इसके फूल की मेडिसिनल वैल्यू बहुत ही है। इसके साथ साथ इसके पत्ते, छाल और इसके जड़ भी, इसलिए इसकी आयुर्वेदिक में बहुत ही वैल्यू है। इसके कली पेड़ में आती है। इसकी कलियां आप देख रहे होंगे बहुत ही थिक और बहुत ही बड़े आकार के हैं, इसलिए इसे सिर्फ मेडिसिनल वैल्यू के लिए लोग घर में नहीं लगाते हैं, बल्कि झारखंड में इसे लोग एडिबल के लिए लगाते हैं। इसके फूलों से बहुत सारे व्यंजन भी बनाए जाते हैं जो झारखंड में बहुत ही कॉमन है। इसके फूल और कलियों से पकौड़े बनाए जाते हैं, साग बनाई जाती है और खाने के लिए भी इसका उपयोग किए जाती है। और भी सारे झारखंड के लोग इसके कई सारे व्यंजन भी बनाते हैं। इसके सेवन से डायबिटीज़ और थायराइड जैसे बीमारियां से बचाव होता है। कचनार को कंचन के नाम से भी जाना जाता है। वैसे तो बॉटनिकल नेम इसका bauhinia है। अगर आप हमिंग बर्ड नहीं देखा है तो आप कचनार के पौधे के पास देख सकते हैं। इसके पौधे के पास बहुत सारे हमिंग बर्ड आते हैं। वैसे कचनार बहुत रंगों के होते हैं। इसके फूल सफ़ेद, गुलाबी, लाल और भी कई रंगों में। कचनार के फूलों के पास भौरे और मधुमक्खियां मंडराते रहते हैं। वैसे कचनार के पौधे बड़े आकार के होते हैं और उसके फूल आप देख रहे होंगे कितने बड़े हैं। ये इसके फूल ऑर्किड के फूल के जैसा बिल्कुल देखने में लगते हैं। ऐसे तो ऑर्किड के पौधे आप हर जगह नहीं लगा सकते हैं, लेकिन कचनार के पौधे आप हर जगह लगा सकते हैं। इसके पेड़ बहुत बड़े होते हैं, इसलिए इसे ऑर्चिड ट्री के नाम से भी जाना जाता है। इसमें ढेर सारे फूल आते हैं। आपके घर के आसपास इसे लगाते हैं तो आपके घर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं।
अगर आपके घर के पास जगह नहीं है तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे बड़े आकार के गमले में लगा सकते हैं या आप इसकी बोनजाई बनाकर भी लगा सकते हैं। इसके पौधे बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं। साल भर में ही इसका पौधा चार से पाँच फीट का हो जाता है। मैंने भी इसके चार से पाँच वैरायटी लगा रखा है और मेरे आसपास की जो गलियों में भी इसके ढेर सारे पेड़ हैं। चलिए बात करते हैं इसकी प्रोपगेशन की। वैसे कचनार सभी तरह की मिट्टी में आसानी से लग जाता है, उसे सिर्फ खुली धूप चाहिए। ये ड्रॉट टॉलरेंट प्लांट होते हैं, इसे रोज़ाना पानी देने की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए इसे सड़कों के किनारे लगाया जाता है। कचनार कटिंग और बीज दोनों से लगता है। कटिंग से लगाने के लिए आपको उसके लिए थोड़ी मेहनत करनी होगी, इसके लिए आपको रूटिंग हार्मोन की ज़रूरत पड़ेगी। वैसे बीज से लगाना आसान है। कचनार में ढेर सारे बीज आते हैं और वो उसके फूल आप देख रहे होंगे, उसके फूल जब सूख जाते हैं वहीं उसके बीज तैयार होते हैं। कचनार के फूल को आप ध्यान से देखेंगे तो इसके सेंटर में आपको स्टैमिन नज़र आ रहा होगा। यही स्टैमिन जब फूल को आप नहीं तोड़ते हैं तो यह बड़ा होकर फलियों में बदल जाता है और इसमें ढेर सारे बीज आते हैं। वही बीज मैच्योर होके सूख जाते हैं और खुद ही स्प्लिट करके ज़मीन में गिर जाते हैं, जिससे नया पौधा तैयार हो जाता है। इसके बीज आप नर्सरी या ऑनलाइन मंगा सकते हैं। इसके बीज लगाने से पहले कुछ घंटे पानी में भिगो लें, उसके बाद ही आप लगाएं। वैसे इसे आप कोकोपीट में लगा सकते हैं। अगर कोकोपीट नहीं है तो आप इसे किसी भी तरह के मिट्टी में लगा सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से उग आते हैं। अगर आप इसके पौधे को गमले में लगा रहे हैं तो टाइम टू टाइम इसकी टिप्स की पिंचिंग करते रहें, क्योंकि इसकी ग्रोथ बहुत ही तेज़ है। अगर आप इसे बहुत ही छोटे गमले में लगा रहे हैं तो इसकी आप बोनजाई बना सकते हैं। वैसे इसकी बोनजाई बहुत ही खूबसूरत देखने में लगती है। जैसे जैसे ये पुरानी हो जाती है इसकी बोनजाई और भी खूबसूरत हो जाती है। वैसे इसकी बोनजाई बहुत ही कीमती होती है। जब कचनार में फूलों से भर जाते हैं तो इसकी खूबसूरती में और चार चांद लग जाते हैं। मेरी सलाह है इसके पौधे को आप गमले में लगाइए, इसकी बोनजाई बनाइए या अपने घर के आसपास लगाइए। इसके कई सारे रंग हैं, आपको जो भी रंग पसंद है उसके पौधे लगाइए, लेकिन लगाइए ज़रूर। अच्छी बात यह है इसके फूल आप खा भी सकते हैं और पूजा में चढ़ा भी सकते हैं।
तो कैसी लगी आपको आज की वीडियो? आप फूलों की पौधे लगाइए, आप सिर्फ पौधे ही नहीं लगाइए, हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि दूसरे लोग भी ये फूलों को लगाएं और अपने घरों को सर्दियों में महकाएं और चमकाएं।